लेंगे। चलिए सर, अब सबसे पहले समझते हैं सर ये ये कॉन्सेप्ट है क्या और क्यों आया, कैसे आया, पूरी जानकारी इसके बारे में पहले लेंगे, फिर हम इस पे बढ़ने वाले हैं। सर हायर एंड परचेज किस चैप्टर में है? हायर परचेज पहले हुआ करता था, अब सिलेबस का पार्ट नहीं है, हटा दिया गया है दिल्ली यूनिवर्सिटी से, पहले जरूर हुआ करता था। तो आज हम रिवैल्यूएशन मोड, आपका मॉडल जो भी कह लो, होता क्या है नॉर्मली, पहले एएस ना सिक्स हुआ करता था, ध्यान से समझिएगा, पहले एएस सिक्स हुआ करता था। तो एएस सिक्स के अंदर पहले सिर्फ बोला जाता था आपको डेप्रीशिएशन लगाना है, और अगर आपने मेथड को चेंज कर दिया तो चेंज को आपको स्टार्टिंग से लेना है, रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट के साथ लेना है। अगर आपने मेथड चेंज कर दिया तो रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से लेना है। दूसरा नंबर टू, आप कभी भी एसेट्स का रीवैल्यूएशन नहीं कर सकते, यानी अगर आपने एसेट्स को पांच लाख का खरीदा है ना, तो ये आपकी मजबूरी है कि हमेशा इस एसेट्स का कॉस्ट पांच लाख बताना पड़ेगा और इसी के अकॉर्डिंग डेप्रीशिएशन चार्ज करना पड़ेगा, जिसको हम हिस्टोरिकल कॉस्ट भी कहते थे। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा what do you mean by the historical cost, तो हिस्टोरिकल कॉस्ट या फिर कॉस्ट रिकॉग्नाइजेशन भी है, कॉस्ट रिकॉग्नाइजेशन या कॉस्ट प्रिंसिपल के नाम से है एक। तो हिस्टोरिकल कॉस्ट, तो हिस्टोरिकल कॉस्ट का क्या था लिमिटेशन के भैया आज बिल्डिंग दस लाख का खरीदा है आपने, तो कल भी आप बताओगे दस, बैलेंस शीट में हमेशा कितने का दिखेगा दस दस दस, जबकि लॉ कहता है भैया तुम्हारा बिल्डिंग दस का है और बैलेंस शीट तो आपके बिजनेस का पूरा पिक्चर शो करता है, है ना। तो आपका बिल्डिंग का वैल्यू तो दस नहीं है, अभी बीस लाख है, तो आप इसमें बीस लाख रुपए दिखाइए जो जनरली है, क्योंकि आज जो इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट करेगा पैसा वो तो देखेगा बिल्डिंग, अगर आप दस लिखोगे तो वो तो सोचेगा कि भैया बिल्डिंग यहाँ पे तो दस का ही है, लेकिन आप बीस का दिखाओगे बिल्डिंग तो कहीं इन्वेस्टर थोड़ा बहुत और गुड फील करेगा। तो उसमें फिर अमेंडमेंट आया गया, इस एएस को डिलीट करके एएस टेन लेके आया गया और इसके अंदर एसेट्स को रीवैल्यूएशन करने का भी प्रोविजन रखा गया। बोला गया कि अब आप एसेट्स के ऊपर डेप्रीशिएशन जो है वो जैसे लगाते थे वही लगाएंगे, लेकिन चेंज मेथड में जो पुराने इंपैक्ट लेते थे वो भी खत्म कर दिया और एसेट्स को रीवैल्यूएशन करेंगे। अब रीवैल्यूएशन में दो बातें हो सकती है, या तो आप एसेट्स को ज्यादा बढ़ा के दिखाओगे मार्केट वैल्यू पे, या फिर आप कम दिखाओगे। तो अगर कम हो जाता है हमारा, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस से इसको कंपनसेट कर देते हैं। लेकिन जब ज़्यादा हो जाता है तो मान लीजिए आपका जो पी एंड एल है ना, और पी एंड एल से जो हमारा प्रॉफिट निकलता है ना, ये प्रॉफिट हमारा किसका होता है सर? बिज़नेस का प्रॉफिट होता है। ये प्रॉफिट किसका होता है हमारा? बिज़नेस का प्रॉफिट होता है, ठीक है। अब जो बिज़नेस का प्रॉफिट है, लेकिन जब एसेट्स को आप बेच के खरीद के ये जो पैसा होता है वो कैपिटल रिजर्व होता है। और एक ऐसा होता है कि एसेट्स की वैल्यूएशन करके जो होता है वो रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट होता है। तो ये तीनों एक जगह नहीं रहते। जितना एसेट्स बेच बेच के पैसा प्रॉफिट कमाओगे कहाँ चला जाता है? कैपिटल रिजर्व में। जितने आप सामान को बेच बेच के प्रॉफिट कमाओगे, जो डेली ऑर्डिनरी ट्रांजैक्शन है वो चला जाता है पी एंड एल में। अगर किसी एसेट्स को वैल्यूएशन करके प्रॉफिट कमाओगे तो वो कहाँ चला जाएगा हमारा? रीवैल्यूएशन अकाउंट के अंदर। सर ये तीनों को ना बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड ही दिखाया जाता है, लेकिन अलग अलग दिखाया जाता है, कभी इसको कंबाइन नहीं किया जाता। पी एंड एल अलग दिखाया जाता है, रीवैल्यूएशन रिजर्व अलग दिखाया जाता है, कैपिटल रिजर्व अलग दिखाया जाता है। हम तीनों को मर्ज नहीं कर सकते। तो इसीलिए जब एसेट्स का रीवैल्यूएशन होने लगा तो इसके अंदर बोला गया कि भैया जब एसेट्स का रीवैल्यूएशन करोगे तो एक तो रीवैल्यूएशन पे इंपैक्ट आएगा, तो उस रिवैल्यूएशन अकाउंट को आपको बना के दिखाना होगा। यहाँ पे मशीनरी में क्या इंपैक्ट आएगा वो भी दिखाना होगा। तो अब एक एग्जांपल देखिए, एग्जांपल देखिए, फॉर एग्जांपल मेरा एक एसेट्स एक लाख रुपए का है और एसएलएम डेप्रीशिएशन लगा रहे हैं टेन परसेंट के हिसाब से, तो इसका मतलब डेप्रीशिएशन टेन थाउजेंड लगा, बचा कितने का? नाइन्टी थाउजेंड। अब मेरा मन करता है फिर से एक साल का डेप्रीशिएशन लगा देते हैं, टेन थाउजेंड का बचा कितने का? एटी थाउजेंड का। अब मेरा मन करता है कि इस एसेट्स की वैल्यूएशन चेंज कर दी जाए, इस एसेट्स को कर दिया जाए कितना? नब्बे हजार कर दिया जाए, इस एसेट्स को कितना कर दिया जाए? नब्बे। तो नाउ डेप्रीशिएशन जो चार्ज होगा वो तो इसके ऊपर होना चालू हो जाएगा, ठीक है ना। यानी जो पहले आपका दस हजार डेप्रीशिएशन लग रहा था, ठीक है, वो दस हजार तो है ही है, अब वैल्यूएशन की वजह से आपका दस हजार रुपए के एसेट्स में इंक्रीमेंट हो गया। अब इस दस हजार के ऊपर आपको हजार रुपए का एक्स्ट्रा डेप्रीशिएशन चार्ज करना पड़ेगा, क्योंकि पहले दस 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 एसएलएम के हिसाब से चल रहे थे, कोई बात नहीं। अब जैसे ही इसका रिवैल्यूएशन हुआ, रिवैल्यूएशन की वजह से आपके एसेट्स का वैल्यू कितना अप हो गया? दस हजार, और उस दस हजार पे दस परसेंट कितना हो गया हमारा? एक हजार। तो अब जो हमारा पी एंड एल के अंदर डेप्रीशिएशन जाएगा ना, वो तो दस ही रहेगा, लेकिन जो एक्स्ट्रा एक हजार रुपए का डेप्रीशिएशन है that is not show P and L, ये चला जाएगा कहां पे? रीवैल्यूएशन अकाउंट में। पहले इस बात को समझिए, यानी जो वैल्यूएशन अप होने की वजह से जो डेप्रीशिएशन एक्स्ट्रा लग रहा है, तो जितना डेप्रीशिएशन हमारा नॉर्मल है वो तो कहां जाएगा हमारा पी एंड एल में, जो एक्स्ट्रा डेप्रीशिएशन लग रहा है वो पी एंड एल में नहीं जाएगा, उस डेप्रीशिएशन को उठा के कहां ले जाएंगे हम?
रीवैल्यूएशन के अंदर लेके जाएंगे। पहला मेजर चेंजेस, यानी जो हम यहां पे लिखते थे ना मशीनरी अकाउंट में, मशीनरी अकाउंट में लिखते थे बाय डेप्रीशिएशन, तो ये डेप्रीशिएशन तो जाता है भैया पी एंड एल में। उसके बाद जो एक्स्ट्रा लगेगा यहां पे रीवैल्यूएशन के नाम से लिखेंगे। अभी हम प्रो-, पूरा प्रोसेस, एक क्वेश्चन आपके सामने है, दो है, एक मैं कर दूंगा, एक आप ट्राई कर लेंगे, आपका कॉन्सेप्ट हो जाएगा। एक बच्चे का ये भी क्वेरी आया था कि सर हमारे इंटरनल, उनके इंटरनल कॉलेज में भी यही क्वेश्चन पूछा गया था। तो एक तो ये इंपैक्ट आ जाता है। दूसरा, जब हमारा एसेट्स रीवैल्यूएशन होगा तो या तो फायदा होगा या तो नुकसान होगा। तो अगर नुकसान हुआ तो, अगर फायदा हुआ तो आ जाएगा टू रीवैल्यूएशन। मान लेते हैं कि आपका एसेट्स का पहले क्या था सर, पहले सीडी था अस्सी हजार रुपए, तो ये बीडी भी कितना बना, अस्सी बना था हमारा। तो एक्स्ट्रा जो वैल्यूएशन में आपने दस हजार इंक्रीज किया तो रीवैल्यूएशन के नाम से अलग से दिखाओगे कि आपका एसेट्स का वैल्यू क्या हो चुका है, बढ़ चुका है। तो दो ही मेजर इंपैक्ट है, एक जब रिवैल्यूएशन से एक्स्ट्रा होगा तो अलग से शो करना होगा, और उसके ऊपर डेप्रीशिएशन जो लगेगा उसको भी हमें क्या करना होगा सर, अलग से उस डेप्रीशिएशन में मर्ज करके अलग से शो करना होगा, मर्ज पूरा नहीं करना, अलग से दिखाना होगा। तो हमारे इस सवाल को एक बार देखते हैं और वर्किंग नोट समझ में आ जाए तो अकाउंट भी बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। इस क्वेश्चन को देखते हैं, वर्किंग नोट समझ में आ जाएगा तो अकाउंट भी इजीली समझ में आ जाएगा। चलिए मैं एक पहले मशीनरी अकाउंट बना लेता हूं। एक मशीनरी अकाउंट जैसे कि बनाते थे, ये तो बनना ही है। चलिए ये बन गया हमारा मशीनरी अकाउंट। सर कौन कौन सा अकाउंट डिमांडिंग में है इसमें, कौन कौन सा अकाउंट कह रहा है एग्जामिनर बनाने को, देख लेते हैं। क्वेश्चन में कहता है कि आपका Richie limited, sorry Rachit limited bought a machinery, पचास हजार का एक मशीनरी खरीदा, एक अप्रैल 2016 में खरीदा। वन मोर मशीनरी खरीद लिया इसने फर्स्ट अक्टूबर 2016 सेम ईयर में ही, और उसकी कीमत रखी गई चालीस हजार। The rate of depreciation ten percent per annum और rate of depreciation ten percent per annum था एस एल एम बेसिस से।
एक अप्रैल 2018 में, यानी दो साल के बाद, द मैनेजमेंट डिसाइड, मैनेजमेंट बोलता है कि भैया हम ऐसा करने वाले हैं, feel that there is need to revaluation of the machine. उसने बोला कि दो साल बाद के हम मशीनरी को रिवैल्यूएट करेंगे। The first machine was revaluate 20% higher than book value, यानी जो दो साल डेप्रिसिएशन माइनस करने के बाद जो वैल्यू बचा होगा उसके ऊपर कितना अप कर देंगे हम, 20% अप कर देंगे। द वैल्यू सेकेंड मशीनरी को हम लेस देन कर देंगे, यानी सेकेंड मशीनरी की वैल्यू में हम कमी करेंगे। तो पहले मशीनरी को बढ़ाना है दूसरे साल में और सेकेंड मशीन को घटाना है। अक्टूबर 2019, ठीक थोड़े दिनों के बाद, यानी अप्रैल के बाद हमारा मार्च एक पूरा साल गया, उसके लास्ट ईयर में जाके the first machinery become absolute. Absolute का मतलब खराब हो गया, इसे सोल्ड ही करना पड़ेगा, और हमने उसको सोल्ड कर दिया और इनकरिंग आपका सेवन थाउजेंड रुपीज लॉस में। In excess of depreciation arising on the revaluation should be charge revaluation reserve account. कहता है जो भी एक्सेस डेप्रिसिएशन लगेगा, क्योंकि रिवैल्यूएशन किया है तो ज्यादा लगेगा, तो जब ज्यादा लगेगा जो आपने बढ़ाया है वैल्यू को, तो आपको अलग से चार्ज करना होगा रिवैल्यूएशन में। आगे कहता है as per A S ten, A S ten के अकॉर्डिंग, ए एस टेन के अकॉर्डिंग, आगे कहता है ए एस टेन, एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुको, पेरेंट्स का है। चलिए, तो क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, क्वेश्चन में कहता है ten show the machinery account, और मशीनरी अकाउंट के साथ डेप्रीशिएशन अकाउंट भी बनाना है। आज से पहले हमने सवाल में डेप्रीशिएशन अकाउंट नहीं बनाया। इसके बाद रीवैल्यूएशन रिजर्व अकाउंट भी बनाना है, ये भी नहीं बनाया। तो हमारे लिए दो नई चीजें हैं, एक डेप्रीशिएशन अकाउंट न्यू है और एक रिवैल्यूएशन रिजर्व न्यू है। इसके बाद कहता है कि आपको 31 मार्च से 20 तक का काम करना है। ठीक है, पहले हम वर्किंग नोट देख लेते हैं। ये दोनों अकाउंट यहां बनाना पॉसिबल नहीं है, हम एक नेक्स्ट पेज पे ले लेंगे। ठीक है, हम नेक्स्ट पेज पे ले लेंगे। अब देखते हैं यहां पे, यहां पे देखते हैं। सबसे पहले मशीनरी वन, मशीनरी वन एक चार दो हजार सोलह, एक चार दो हजार सोलह को मशीनरी खरीदा। कितने रुपए का खरीदा सर? पचास हजार। कितने का खरीदा? पचास हजार। इसमें से माइनस क्या कर देंगे हम? पहले डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन का रेट यहाँ पे सवाल में दे रखा है दस परसेंट एस एल एम, तो दस परसेंट एस एल एम के हिसाब से लग गया पांच हजार। हम दोनों पैटर्न पे डेप्रीशिएशन निकाल लेंगे, बचा कितना? पैंतालीस हजार। डेट है हमारा एक चार दो हजार सत्रह। अब अभी डेप्रीशिएशन का डिसीजन नहीं लिया गया। इसके बाद इकतीस तीन दो हजार अठारह फिर से डेप लगेगा, क्योंकि एस एल एम है तो अगेन लग जाएगा इस पे पांच हजार, तो बचा हमारा कितना? चालीस हजार। अब मैनेजमेंट डिसाइड करता है कि रीवैल्यूएशन कर दिया जाए, और रीवैल्यूएशन में क्या डिसीजन लिया गया, इसके वैल्यू को क्या कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए। तो रीवैल्यूएशन में बढ़ा दिया जाए तो प्लस आपका प्रॉफिट, प्रॉफिट को हम क्या करेंगे, अप कर देंगे। सॉरी प्रॉफिट क्या है, मैंने एसेट्स के वैल्यू को क्या करेंगे, अप कर देंगे। तो मैं ना एक साथ के साथ और अच्छे से समझ में आ जाए, इसी एसेट्स पे बढ़ाने के बाद का भी मैं डेप्रिसिएशन लेके चलूंगा। तो हमारा एसेट्स का वैल्यू है, ये समझाने के लिए एक्स्ट्रा, आपको एग्जाम में नहीं करना। तो पचास हजार डेप्रिसिएशन, पांच हजार, पांच हजार के बाद आ गया पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार के बाद फिर से पांच हजार, और ये आ गया हमारा चालीस हजार। चालीस हजार पे हमें वैल्यू बढ़ाना है, चालीस हजार पे वैल्यू बढ़ा के दिखाना है सर। चालीस हजार पे वैल्यू बढ़ाना है, प्लस चालीस हजार पे कितने बढ़ाना है, ट्वेंटी परसेंट। तो यहां नजर आया कि हमारा आठ हजार से वैल्यू बढ़ गया, दैट इज आपका हो गया फोर्टी एट थाउजेंड। कितना हो गया आपके, फोर्टी एट थाउजेंड। चलिए अब आते हैं हम आगे, अब दूसरी मशीन का भी देख लेते हैं, मशीनरी टू का, यहीं पे कर लेते हैं एम टू का, क्योंकि अब ना इसके बाद यहां पे सिचुएशन चलेगा और यहां पे भी देखेंगे हम। Machinery two, machinery two, machinery two कितने का खरीदा सर? मशीनरी टू जो खरीदा था, जगह मुझे थोड़ा ज्यादा चाहिए तो हम इसको लेके चलते हैं इधर। Machinery two, machinery two, two का इधर देख लेते हैं। सेम हमारा जो डेट पे खरीदा गया है, डेट क्या है हमारा, एक अक्टूबर, एक अक्टूबर, एक अक्टूबर, एक दस दो हजार, दो हजार सोलह। कितने का खरीदा गया? चालीस का खरीदा गया। अब क्योंकि छह महीने का डेप लगेगा तो माइनस डेप कर देंगे, तो दो हजार पहला डेप लगा दिया, बचा कितना हमारा थर्टी एट। अब इसके बाद पूरे साल का डेप लगेगा, एस एल एम है तो कितना लगने वाला है सर, चार हजार, तो कितना बचा हमारा थर्टी फोर। नाउ डिसाइडेड इसकी वैल्यू को डाउन करो, और मैनेजमेंट डिसाइड कर रहा है इसकी वैल्यू को क्या कर दो, लेस कर दो। तो हम यहीं पे करेंगे, थोड़ा मैं स्मॉल साइज कर देता हूं, यानी सर ये कितने का था? चालीस का। दो हजार डेप लगा और बचा कितने का? अड़तीस। मैं लंबे प्रोसेस से जरूर कर रहा हूं लेकिन समझ में आ जाएगा आपको कि मैं करना क्या चाह रहा हूं। चौंतीस हजार, इसकी वैल्यू को अगर हम डाउन कर दें तो कितने से डाउन होगा? चौंतीस सौ। अल्टीमेटली देखा जाए तो ये जो बच जाएगा कितना बचेगा चौंतीस माइनस करने के बाद हमारा तीस हजार छह सौ वैल्यू, ठीक है ना। यानी सर हमारे एसेट्स के रीवैल्यूएशन से एक इंपैक्ट जनरेट हुआ। नेट इंपैक्ट की बात करें ना तो बढ़ा हमारा अठारह हजार, आठ हजार और घटा हमारा कितने? चौंतीस सौ। अल्टीमेटली देखा जाए तो यहां पे हमारा छत्तीस सौ रुपए, छत्तीस सौ, छत्तीस सौ ही आएगा ना? नहीं, छत्तीस सौ नहीं आएगा, छियालीस सौ। अल्टीमेटली देखा जाए तो छियालीस सौ, अल्टीमेटली देखा जाए तो छियालीस सौ रुपए जो है, छियालीस सौ रुपए वो वैल्यू है जिसके अंदर आपका एक्स्ट्रा डेप्रीशिएशन चार्ज करना पड़ेगा। एक्स्ट्रा यानी जब हम ये एसेट्स अकाउंट बनाएंगे तो इसके अंदर हमें एक रिवैल्यूएशन की एंट्री पुट करनी होगी और वो कितनी करनी होगी हमें? छियालीस सौ रुपए। तो पहले स्टार्टिंग से देख लेते हैं नॉर्मल डेप्रीशिएशन। सर ये डेप्रीशिएशन कह रहा हूं, मशीनरी अकाउंट है, ये क्या है हमारा? मशीनरी अकाउंट है, मशीनरी अकाउंट, ठीक है। यहां पे क्या आएगा? To machinery account, to bank, to bank. Date क्या था सर? एक चार सोलह। कितने का खरीदा? पचास हजार। कितने का खरीदा? पचास हजार। इसके बाद टू बैंक, टू बैंक कितने का है सर? ये कितने का है? चालीस। यानी सर दस इकतीस नहीं, एक दस, एक दस को, एक दस सोलह में, और ये चालीस का। तो यहां पे तो डिसीजन हुआ ही नहीं। डिसीजन कब हुआ? अठारह में। तो अठारह के हिसाब से लेना है जब डिसीजन हुआ। चलिए फटाफट पहले साल का डेप्रीशिएशन लगा के बैलेंस सीडी निकालते हैं। तो पहले साइड लगेगा बाय डेप्रीशिएशन नंबर वन और बाय डेप्रीशिएशन नंबर टू। ये आ गया हमारा इकतीस बारह, सॉरी इकतीस तीन, ईयर आप चेक कर लीजिएगा इकतीस तीन, यानी दो हजार सत्रह ही होगा ये। तो इस पे लग गया पांच हजार और इस पे लग गया दो हजार, क्योंकि पहले साल तो छह महीने तक लगा है। तो by balance, by balance CD, तो ये आ गया हमारा पचास और चालीस नब्बे हजार, और ये आ गया नब्बे हजार। नब्बे में से सात गए तो कितने बचे?
Eighty three thousand, eighty three thousand बच गया। एक चार दो हजार सत्रह, to balance, to balance BD, to balance. मैंने इसको आगे तक अभी लेके जाना है, जो बिका वगैरह है वो बाद में देखते हैं अभी हम। टू बैलेंस बीडी कितने रुपए का आएगा हमारा? 83। और सर इस समय भी रिवैल्यूएशन नहीं लगा तो इस समय भी बाय डेप्रिसिएशन नॉर्मल चलेगा, और बाय डेप्रिसिएशन नॉर्मल कितना आ जाएगा हमारा? एक पे लगेगा 5000 और बाय डेप्रिसिएशन दूसरे पे पूरे साल का लग जाएगा, दैट इज 4000। और अब यहाँ पे देखा जाए, अब यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे ये भी डेट आएगा इकतीस तीन, इकतीस तीन। वैल्यूएशन अब निकालते हैं क्या बनता है, वैल्यूएशन निकालते हैं क्या बनता है। ये आ गया हमारा 83 और यहाँ भी आएगा 83। इसको थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं, हाँ मिटा देते हैं। 83, 83। अब आएगा हमारा by balance, by balance CD. अब अगर हम माइनस कर दे 83 में से 9000 तो कितने बचे हमारे? 83 में से 10 गएँगे तो 74। नाउ ये आ जाएगा हमारा एक चार दो हजार अठारह, to balance, to balance BD कितना? 74। अब 74 के अंदर हम क्या करेंगे, 74 के अंदर अब यहाँ पे रिवैल्यूएशन का इंपैक्ट आ जाएगा। तो रिवैल्यूएशन कब करा? 1 अप्रैल को। तो यहाँ पे रिवैल्यूएशन का इंपैक्ट डालेंगे। रिवैल्यूएशन समझना जो चीज अलग हो रहा है, तो कितने का इंपैक्ट आएगा हमारा? 4600। अब जो डेप लगेगा ना, वो डेप पता है कितना लगेगा? बाय डेप्रीशिएशन। मैं थोड़ा ऐड करके दिखाऊंगा। तो डेप्रीशिएशन सर नॉर्मली हमारा तो लगना था 9000 है ना, नॉर्मली 9 लगता कैसे? 5 एक पे और 4 एक पे। समझो आप, नॉर्मली कितना लगता हमारा? 5 एक पे और 4 एक पे। लेकिन ये जो एक्स्ट्रा है इसका भी तो डेप अब जोड़ना पड़ेगा हमारा रिवैल्यूएशन के, तो कितना और जोड़ देंगे इसमें, कितना और जोड़ देंगे? 460। तो रिवैल्यूएशन में कितना अब जो डेप लगेगा टोटल कितना लगेगा आपका? 9460। पहले ये देखिए रिवैल्यूएशन से क्या इंपैक्ट आया। अभी बेचना खरीदना तो बाद में है। डेप्रीशिएशन अकाउंट बड़ा आसान है और रिवैल्यूएशन भी बड़ा आसान है। अगर ये समझ में आ गया तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। देखिए पहले यहां तक देखिए, किसी को दिक्कत।
460 इस वाला जो हमारा एसेट्स अप हुआ है, अब जो एसेट्स बढ़ा है उसके ऊपर भी तो डेप्ट चार्ज करोगे। अब देखो यहाँ पे समझते हैं, पहले हमारा एसेट्स, कितने एसेट्स हमारे पास, एक तो इसके ऊपर डेप्ट लगेगा, इसके ऊपर डेप्ट लगेगा। सर कितना लगेगा? पाँच हजार रुपए तो पुराना लग ही रहा था इस पे, है ना, पाँच हजार पुराना, प्लस एक्स्ट्रा वाले का कितना, आठ सौ रुपए, यही होगा। और यहाँ पे पहले से कितना लग रहा था डेप्रिसिएशन, चार हजार, और यहाँ पे नुकसान हुआ है तो माइनस हो जाएगा, कितना, चौंतीस सौ का नुकसान हुआ है तो तीन सौ चालीस माइनस हो जाएगा। तो अगर यहाँ का डेप्थ देखोगे ना तो आपको नजर कितना आएगा सर, ये आएगा आपको छत्तीस सौ साठ का। और इस वाले पे डेप्थ देखोगे ना तो कितना नजर आएगा, अट्ठावन सौ। अगर टोटल मैं ले लेता हूँ तो टोटल के केस में इन दोनों को जोड़ोगे तो क्या आएगा, चौरानवे सौ साठ रुपए। चेक करिए आप, चेक करिए, आप कैसे भी करके समझ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है? यानी मैं सिर्फ क्या कहना चाह रहा हूँ कि जो हमारा पुराना डेप्रीसिएशन चल रहा था वो तो रहेगा ही रहेगा, जो एक्स्ट्रा पार्ट इंप्रूव हुआ है उसका डेप निकाल के इधर डाल देना है हमें। लेकिन ये क्लियर होना चाहिए कि नौ हजार तो पुराने वाला चल रहा है, रीवैल्यूएशन की वजह से कितना अप हुआ है, चार सौ साठ। आप देखना चाहते हैं तो एक तो ये आठ सौ अप हुआ है बढ़ाने की वजह से और तीन सौ चालीस डाउन हो गया घटाने की वजह से, तो दोनों का डिफरेंस जब लेंगे तो फिर से क्या मिलेगा आपको, चार सौ साठ रुपए मिलेगा। ठीक है, यानी जो अपकमिंग ईयर होगा अगर हम डेप्रीसिएशन लगाएँगे तो कितना लगाएँगे, इस वाले पे, इस वाले पे लगेगा छत्तीस सौ और इस वाले पे लगेगा फिफ्टी एट हंड्रेड। लेकिन अगर बीच में बिक गया तो सिर्फ उसके ऊपर कितना लगने वाला है, छत्तीस सौ। पहले यहाँ तक देख लीजिए, कोई दिक्कत यहाँ तक कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं? चलो अब आ जाते हैं, अब आ जाते हैं हम अगले साल की तरफ। ठीक है, अगले साल डेप्रीसिएशन लगाया जाए। ये जो एक्स्ट्रा वर्क किया है ना, इसको मैं थोड़ा इधर से हटा देता हूँ क्योंकि मुझे अगले साल का इसमें हिसाब किताब बनाना है। इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क को मैं इधर ले जा रहा हूँ। ठीक है, अब ये क्या कहता है, इस एसेट्स को सर बेच दिया गया। कब बेच दिया गया? फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में बेच दिया, फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस, ठीक छह महीने इस्तेमाल किया, छह महीने ही हो गया ना, अक्टूबर सितंबर, हाँ छह महीने इस्तेमाल करके बेच दिया। तो छह महीने इस्तेमाल किया तो पहले छह महीने का सर डेप लगाओ, तो छह महीने का यहाँ डेप माइनस करेंगे तो दो तरीके का, या तो इसी के ऊपर सर छह महीने का निकाल दो, एक तो शुरू से चलता आ रहा है तो मैं ध्यान देना, अगर मैं इसके ऊपर छह महीने का डेप्रीशिएशन लगाऊँ, डेप्रीशिएशन छह महीने का, तो सर ये तो बनेगा पच्चीस सौ, है कि नहीं? और जो बढ़ा हुआ वैल्यू है उसके ऊपर भी तो छह महीने का डेप लगाओगे, बढ़े हुए वैल्यू के ऊपर भी छह महीने का डेप लगाओगे तो और डेप लग जाएगा एक्स्ट्रा। बढ़ा हुआ वैल्यू कितना था आठ हजार, तो आठ हजार पे छह महीने का बनेगा चार सौ, क्योंकि ये एसएलएम है। तो इसका वैल्यू जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा सर, इसका वैल्यू जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा पच्चीस सौ माइनस चार सौ, सैंतीस हजार, सैंतीस हजार एक सौ, और माइनस में अब बेचा इसको कितने का, बोला भैया मैंने इसको बेच दिया सात हजार के नुकसान पे, तो सात हजार के नुकसान पे मतलब तीस हजार सौ का बेचा होगा आपने, तो सात हजार का आपका आ गया नुकसान। यही कहानी है यहाँ पे, देख लीजिए। और दूसरे वाला जो पार्ट है इसके ऊपर डेप्रीशिएशन एक पुराना ओल्ड वाला जो चल रहा है वो लगेगा कितना, चार हजार, और नए वाले की वजह से हमारा लॉस जो हुआ है उसका माइनस कर देंगे तीन सौ चालीस, दैट इज आप इन दोनों का टोटल करेंगे तो आपका यही आने वाला है, ठीक है। तो अब लास्ट वाले साल में क्या करा जाए, इस साल को तो क्लोज कर दिया जाए, इस साल को तो क्लोज कर दिया जाए, तो कितना आएगा, सात और चार ग्यारह, तो इक्यासी हजार, नहीं सात, सॉरी चार और चार आठ, सेवेंटी एट सिक्स हंड्रेड है ना, seventy eight six hundred. By side में क्या आएगा, बाय साइड में balance, balance CD seventy eight six hundred, by side में balance CD seventy eight six hundred minus में चौरानवे सौ साठ, तो आ गया sixty nine, sixty nine one forty, तो यहाँ पे आ जाएगा to balance BD, to balance BD कितना आ जाएगा सिक्सटी नाइन वन फोर्टी। अब सिक्सटी नाइन वन फोर्टी जब आ गया, अब माइनस करेंगे इधर क्या, डेप्रीशिएशन। सर जो एसेट्स बिक गया उसका डेप्रीशिएशन कितना है सर, ये है, कितने हैं ट्वेंटी नाइन हंड्रेड। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा कि चार सौ कौन से वाला है, जो रिवैल्यू, ठीक है। चलिए इसके बाद बाय साइड में बैंक से ही बेच दें इसको, कितने का बेचेंगे हम, तीस हजार एक सौ, और बाय साइड में पी एंड एल से लॉस हो गया, कितने का लॉस, सात हजार। और बाय साइड में फिर से हम डेप्रीशिएशन चार्ज करेंगे, कितना चार्ज कर लेंगे, छत्तीस साठ। देख लीजिए अब आप, देख लीजिए आप, बैलेंस चेक भी कर लीजिएगा।
Six nine one four zero, six nine one four zero by balance, balance C D. Sir इन सभी का डेट अलग अलग है, ये एक दस है, ये एक दस है, और ये भी एक दस है, और ये इकतीस तीन है, ठीक है ना। तो माइनस उनतीस सौ माइनस तीस एक सौ माइनस सात हजार माइनस छत्तीस सौ चालीस, चेक करिए पच्चीस चार सौ अस्सी आ रहा है। क्या आ रहा है?
तेईस दो सौ
तेईस दो सौ अस्सी,
पच्चीस तीन सौ
क्या बत्तीस तीन सौ का
बाय बैंक
सेल?
बैंक
मतलब बैंक फर्स्ट के है ना।
नहीं अड़तालीस था, कितने का बेचा है ये? बत्तीस तीन सौ बीस।
सर इसमें रिवैल्यूएशन रिजर्व की भी एंट्री है।
अच्छा हाँ एक मिनट, हमने जो एसेट्स ऐड हुआ है वो लिखना भूल गए, एक मिनट रुक जाइए मैं बता देता हूँ इसको, थोड़ा सा रह गया यहाँ पे, आप इधर मत देखिएगा, ठीक है, इस वाले को देखिए, ये रिवैल्यूएशन ऐड करके है, ठीक है। यहाँ पे डेप्रीसिएशन कितना माइनस होना है सर? सर डेप्रीसिएशन माइनस होना है टोटल उनतीस सौ, ये तो एग्री कर रहे हैं, ठीक है। तो अब अड़तालीस हजार, अड़तालीस हजार माइनस उनतीस सौ, तो बचा कितना? पैंतालीस एक सौ, कि ज्यादा आ गया ये तो चालीस सात, हाँ माइनस में सात हजार, अड़तीस एक सौ, अड़तीस एक सौ, बत्तीस तीन सौ, अड़तीस एक सौ।
एक साल और
यहाँ पे डेप्रीसिएशन यहाँ पे करा है मैंने, अठारह में बेचा है, उन्नीस में बेचा है, ये आ गया हमारा अठारह।
उन्नीस में।
एक मिनट रुकिए,
उन्नीस में दस को बेचा एक दस।
एक साल मिस हो गया, नहीं यहाँ तो सही चल रहा है एकदम।
नहीं दूसरी साइड नहीं कहना।
अच्छा इसमें ना, हम्म, एक साल का डेप्रीसिएशन जो लगेगा फिफ्टी एट हंड्रेड, हाँ ये माइनस करना भूल गए, तो अड़तालीस हजार माइनस फिफ्टी एट हंड्रेड, तो बयालीस दो सौ। अब बयालीस दो पे सौ पे कितना माइनस कर दे और पच्चीस सौ, तो बयालीस दो सौ माइनस पच्चीस सौ, तो उनतालीस सात सौ,
ये उनतीस सौ आएगा वहाँ शायद।
उनतीस सौ आएगा ना।
पच्चीस चार उनतीस, ओके।
उनतीस सौ, ठीक है। तो बयालीस दो सौ माइनस उनतीस सौ और ये आ गया हमारा उनतालीस तीन सौ। अब बेचा कितने, सात हजार के नुकसान पे, तो माइनस सात हजार, बत्तीस हजार तीन सौ। तो यहाँ पे बस थोड़ा चेंजेस हो गया, ये क्या आ जाएगा, बाकी सब ठीक है, बत्तीस तीन सौ और बत्तीस तीन सौ की वजह से ये आंसर भी चेंज होगा, कितना, उनसठ एक सौ चालीस माइनस उनतीस सौ माइनस बत्तीस तीन सौ माइनस सात हजार छब्बीस माइनस छत्तीस सौ साठ, तेईस दो सौ अस्सी। चेक करिए, तेईस दो सौ अस्सी, ये अकाउंट हमारा प्रिपेयर हो गया। एक डेप्रिसिएशन बनाने, एक रिवैल्यूएशन, वो तो छोटा सा अकाउंट है, अभी फटाफट से कर लेंगे। तो पहले ये कैलकुलेशन देखो, मैंने थोड़ा डिटेल किया है, हो सकता है बच्चों को कंफ्यूजन हो जाए। मैं ये दोनों साथ के साथ इसलिए लेके चला कंपैरिजन, आपको एक ही बनाना है ये, ठीक है ना, ये एक ही बनाना है आपको। यहाँ पे क्या मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि वैल्यू अप होने के बाद ये डेप्रिसिएशन और ये विदाउट वैल्यू अप होने के बाद, तो मैं इसको एक काम करता हूँ ना, इस वाले पार्ट को काट देता हूँ, ये किसी काम का ही नहीं है, कंफ्यूजन रखेगा, ठीक है। यहाँ पे बस मैंने ये करा कि हमारा जो पुराने का डेप और नए वाले का डेप आ गया, करेक्ट, और यहाँ पे उसको ऐड करने के बाद है। हालाँकि देखा जाए तो आपको बस यही कैलकुलेशन लेके चलना चाहिए, ये वाले की जरूरत नहीं है, सिर्फ मैंने कंपेयर करने के लिए कराया, और यहाँ पे भी सिर्फ यही कैलकुलेशन लेके चलना चाहिए, इस वाले की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब चलें, अब कहाँ पे जाएँगे डेप्रिसिएशन के बाद, रिवैल्यूएशन रिजर्व अकाउंट। अब रिवैल्यूएशन रिजर्व अकाउंट देखा जाए ना तो कहाँ कहाँ है सर, एक तो रिवैल्यूएशन रिजर्व ये वाला है, तो बस ट्रांसफर ही तो करना है, एक रिवैल्यूएशन यहाँ पे है और एक यहाँ पे भी रिवैल्यूएशन है सर। यहाँ पे रिवैल्यूएशन एक इसके अंदर जुड़ा हुआ है रिवैल्यूएशन का, कितने रुपए, 400, और सर एक इसके अंदर भी रिवैल्यूएशन का माइनस कर रखा है, कितने रुपए, 360 रुपए। सर 5800 वाली एंट्री नहीं आएगी, 58, 58 वाली एंट्री ऑलरेडी डन कर चुके हैं। ये देखो, अगर इन दोनों को आप एडलेस करोगे तो 5800 हम पहले ही दिखा चुके हैं, ये 58 पहले ही दिखा चुके हैं। कैसे 58 पहले दिखाया, ये हो गया ना 58 और 3400, जब इन दोनों को आप सेपरेट करोगे तो आपका यही आएगा, 3400 नहीं, हाँ जब इन दोनों को 34 नहीं, छत्तीस साठ को, तो यही आएगा। क्लियर? चलिए अब इसके अंदर एक और क्वेश्चन है, आप ट्राई करिएगा, नहीं तो वो भी मैं कर दूँगा। अब हमें बनाना है सर डेप्रीशिएशन अकाउंट। पहले हम डेप्रीशिएशन अकाउंट बना लेते हैं, सिंपल सी बात है, डेप्रीशिएशन अकाउंट, और फिर मैं एक बार पूरा रिकॉल कर दूँगा कि क्या कैसे करा है हमने।
Machinery account, sorry depreciation account, depreciation account. Depreciation account में सबसे पहले आप अकाउंट पे आ जाइए। हमें इसी अकाउंट से तो डेप्रिसिएशन उठा के वहाँ करना है, तो बाय में डेप्रिसिएशन है ये, ठीक है। तो बाय का डेप्रिसिएशन अगर जनरल एंट्री मैं आपसे करवाऊं तो जनरल एंट्री क्या बनेगा यहाँ पे, डेप्रिसिएशन टू मशीनरी, ठीक है। अब डेप्रिसिएशन में जाके क्या लिख देंगे हम, बाय मशीनरी, और मैं टोटल लिख रहा हूं यहाँ पे, टोटल डेप लिख रहा हूं, इन दोनों को जोड़ के पांच और दो सात, आप अलग अलग भी लिख सकते हैं, ठीक है। और हमें कुछ नहीं करना, ये डेप्रिसिएशन नॉर्मल डेप्रिसिएशन है ना, ये डेप्रिसिएशन कौन सा है, नॉर्मल, तो बस यहाँ पे कहां जाएगा, ये पी एंड एल में जाएगा, तो पी एंड एल अकाउंट लिख के सात हजार खत्म। ये डेट आ जाएगा इकतीस तीन और ये भी डेट आ जाएगा इकतीस तीन।
यही उल्टा
अच्छा हाँ, टू में आएगा हमारा,
नहीं यहाँ बाय में मशीनरी
एक मिनट, डेप्रीशिएशन में जाके टू मशीनरी, हाँ उल्टा हो गया, डेप्रीशिएशन में जाके टू मशीनरी, यहां लिखेंगे टू मशीनरी और यहां लिखेंगे बाय पी एंड एल, ठीक है, खत्म। अब दूसरे साल की कहानी स्टार्ट होगी। दूसरे साल में भी हमारा क्या आएगा, इकतीस तीन को टू मशीनरी, और दूसरे साल कितना आ रहा था, नौ हजार, और फिर यहां क्या आ जाएगा बाय पी एंड एल, ठीक है, कितना है इकतीस तीन, कितने दे रखे हैं इकतीस तीन। फिर से दूसरा साल भी क्या हो गया सर, खत्म हो गया, नौ हजार और नौ हजार। सर अब तीसरे साल की कहानी अलग हो जाएगी। तीसरे साल में हमने टू मशीनरी, मशीनरी पे डेप्रीशिएशन लगा है नौ हजार, लेकिन रीवैल्यूएशन जो हमारा, मैं टोटल मशीनरी का डेप लगा देता हूं, चलो मैं डेप लगा देता हूं। तीसरे साल की कहानी में डेप्रीशिएशन देख लेते हैं कितना है। तीसरे साल की कहानी में डेप्रीशिएशन है चौरानवे सौ साठ रुपए, तो मैं यहां पे लिख रहा हूं चौरानवे सौ साठ रुपए, जिसमें से पी एंड एल के हिस्से में जाएगा सिर्फ नौ हजार और बाकी चला जाएगा रीवैल्यूएशन रिजर्व में कितना, चार सौ साठ। ये भी इकतीस दिन। मैंने क्या बताया था स्टार्टिंग में कि हर किसी का पी एंड एल में नहीं जा सकता, तो इसलिए ये वाला पार्ट तो रिवैल्यूएशन में जाएगा, तो इसलिए मैंने कहां भेजा इसको, रिवैल्यूएशन में, ठीक है। चलिए सर ये साल भी खत्म हो गया, लास्ट साल रह जाएगा, खत्म हो जाएगा हमारा ये भी चौरानवे सौ साठ।
लास्ट साल रह गया चौरानवे सौ साठ। चलिए बाय साइड में, नहीं कुछ तो आएगा नहीं, टू साइड में फिर से क्या लिखेंगे, टू क्या लिखेंगे बताओ, टू मशीनरी, और टू मशीनरी एक बार ध्यान से टोटल करना, मैं अलग मार्कर भी ले लेता हूं, ध्यान से टोटल करना कितना डेप आएगा। एक ये डेप और एक ये डेप, यानी उनतीस सौ और छत्तीस सौ, तारीख अलग अलग है तो हम अलग अलग लिखेंगे। तो सबसे पहले कब आएगा सर, ये सबसे पहले आएगा एक दस को, कितना था हमारा उनतीस सौ, लेकिन ये उनतीस सौ की कहानी है पांच हजार, दो पच्चीस सौ रुपए नॉर्मल वाले का जो कि पी एंड एल में चला जाएगा, और किसका चार सौ रुपए हमारा एक्स्ट्रा जो कि कहां चला जाएगा रिवैल्यूएशन में। अब इकतीस दस को हम क्या करेंगे, to machinery, to machinery, to machinery में देखा जाए तो क्या क्या आएगा, टू मशीनरी में देखा जाए तो क्या आएगा सर, यहां पे देखा जाए तो कहानी बिल्कुल अलग है। नॉर्मल वाले का हमारा कितना था चार हजार, और इसमें से माइनस कर दिया हमने कितना सर चार सौ रुपए, तो ये चार सौ ही माइनस होगा ना, तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस, क्योंकि उसका एक्स्ट्रा तो हमारा तीन सौ चालीस आएगा, ठीक है तीन सौ चालीस। तो इस तरीके से कितना आया, ये कितना आया बताओ, छत्तीस सौ साठ। अब देखा जाए तो बाय साइड में प्रॉफिट एंड लॉस में तो हमारा डेप डेप चला जाएगा, तो प्रॉफिट एंड लॉस में मुद्दे की बात देखें तो एक तो ये जाएगा, एक ये जाएगा, यानी कितना चला जाएगा पैंसठ सौ। समझ में आया? और हम रिवैल्यूएशन में कितना, ये तो माइनस हो रहा है, ये प्लस हो रहा है, तो रिवैल्यूएशन में कितना भेजेंगे इस साल हम, तो दोनों का डिफरेंस लोगे तो सिर्फ कितना रुपए, साठ रुपए। तो ये कितना हो गया पैंसठ सौ साठ, और ये भी कितना हो गया पैंसठ सौ साठ। सर ये जाएगा एक दस को और ये चला जाएगा इकतीस तीन को। देखिए बताइए समझ में आया, बन गया ये भी सिंपल डेप्रिसिएशन। अब बोला क्या बनाओ, रिवैल्यूएशन, तो यहीं से तो रिवैल्यूएशन बन सकता है, यहां भी रिवैल्यूएशन है और यहां भी रिवैल्यूएशन और एक रिवैल्यूएशन पीछे था, ठीक है, तो रिवैल्यूएशन बनेगा एक। हालांकि एक बच्चे के इंटरनल में आया, पता नहीं उसने सही किया गलत किया क्योंकि हमने कर नहीं रखा था, लेकिन रेगुलर कॉलेज के इंटरनल में सवाल ये पूछे जा रहे हैं, डेप्रिसिएशन में से यही सवाल पूछे जा रहे हैं। चलिए रीवैल्यूएशन, अब चलिए पीछे अकाउंट से उठाएंगे हम, ठीक है। रिवैल्यूएशन यहाँ पे है तो एंट्री क्या बनेगा, मशीनरी टू रिवैल्यूएशन। एंट्री क्या बनेगा, machinery account debit to revaluation. तो आपका अगर एंट्री बनता है मशीनरी टू रिवैल्यूएशन, तो रिवैल्यूएशन में जाके क्या लिख दोगे आप, बाय मशीनरी। तो रिवैल्यूएशन में आ गए और यहां लिखा हमने बाय मशीनरी। कितने रुपए बन रहे थे हमारे, छियालीस सौ। पहले ये समझ में आया, क्लियर है। अब यहां से रिवैल्यूएशन उठाएंगे, यहां पे रिवैल्यूएशन बाय में है तो एंट्री क्या बनेगा हमारा, रिवैल्यूएशन टू डेप्रीशिएशन, ठीक है, रिवैल्यूएशन टू डेप्रीशिएशन। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट में जाके क्या लिखेंगे, टू डेप्रीशिएशन लिखेंगे। तो टू डेप्रीशिएशन कितना लिखेंगे डेप्रीशिएशन, जो पार्ट हमारा है चार सौ साठ रुपए, छियालीस सौ टू बैलेंस सीडी, बताओ माइनस करके इकतालीस सौ चालीस by balance, by balance BD इकतालीस सौ चालीस। अब अगेन दूसरे साल में फिर रिवैल्यूएशन साठ का आया, तो क्या लिख दूं, टू डेप्रीशिएशन कितने का, साठ का। अब अकाउंट आप मैच कर लीजिए बराबर, ये लॉजिकली चल रहे हैं, ऐसा नहीं कि वहां का उठा के वहां रख दिया, वहां का उठा के वहां रख दिया। और टू आ जाएगा हमारा बैलेंस सीडी, चेक करिए, ठीक है। तो आपको सबसे मेन अगर इस पूरे सवाल को हम ध्यान से देखें और समझें तो मेजरली एक बार क्विकली मैं बता देता हूं। सबसे पहले हमने क्या देखा था, यहां से देखा। सबसे पहले जब कभी भी एसेट्स का रिवैल्यूएशन होगा तो रिवैल्यूएशन के आप इंपैक्ट को जानोगे कि या तो आपका बढ़ सकता है या घट सकता है, चाहे बढ़ जाए चाहे घट जाए, उस रिवैल्यूएशन के इंपैक्ट को हम ले जाएंगे अलग से रिवैल्यूएशन रिजर्व अकाउंट में। लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा रिवैल्यूएशन रिजर्व नेगेटिव पहुंच जाए, तो नेगेटिव नहीं जाने देते, हम पी एंड एल में ले जाते हैं। ये चीज हमने फाइनल अकाउंट में भी देखा था कि अगर हमारा एसेट्स डाउन जा रहा है तो ले जाते थे पी एंड एल के डेबिट साइड में, लेकिन अगर एसेट्स अप जा रहा होता था तो हम अलग से, अ, लाइबिलिटी साइड में क्रिएट कर देते थे रिवैल्यूएशन रिजर्व अकाउंट, ठीक है ना। तो सेम ऐसे, तो इस वाले सवाल में हमारा एक का तो कम हो रहा था, एक का ज्यादा हो रहा था, तो अल्टीमेटली नेट इफेक्ट क्या हो रहा था हमारा, ज्यादा ही आ रहा था। तो हम शुरू से नॉर्मल डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, शुरू से बिल्कुल नॉर्मल डेप्रिसिएशन।
जिस साल रिवैल्यूएशन लगेगा उस साल जैसे हम असेट्स को खरीदते हैं ना, तो खरीदने के बजाय उस रिवैल्यूएशन के नाम से एंट्री मार देंगे। अब जो डेप लगेगा रिवैल्यूएशन पोर्शन पे अलग लगा के चलना और पुराना अलग, दोनों को जोड़ देना। तो 460 रिवैल्यूएशन पोर्शन का हो गया और इसका वाला का 9000 है, क्योंकि एसएलएम है ना, तो एसएलएम स्टार्टिंग से लग रहा है, तो टोटल ये डेप हो गया हमारा, ठीक है ना यहाँ पे। और इसको मैंने अलग अलग करके भी समझा दिया है। वीडियो को एक बार और देखिएगा ध्यान से, फिर डाउट होता है तो फिर पूछ भी सकते हो आप। इसके बाद अगले साल जब हम गए तो अगले साल सबसे पहले हमारा डेप्रीशिएशन लग गया जो एसेट्स बिका, तो दो डेप्रीशिएशन है, एक नॉर्मल वाला एक रिवैल्यूएशन वाला। अब एसेट्स को जब हम बेचने गए तो हमें ध्यान रखना है कि जो रिवैल्यूएशन से एसेट्स की वैल्यू में इंक्रीमेंट आया उसको ऐड करके फिर माइनस डेप करके फिर आपको प्रॉफिट एंड लॉस निकालना है, जो कि मैंने यहाँ पे किया है। हमारा एसेट्स का वैल्यू ये बन रहा था नॉर्मली पहले साल का डेप चेंज करके, तो पहले मैंने डेप माइनस करा, उसके हिसाब से निकाला लॉस को, और सवाल में कहता था कि लॉस है सर, सवाल में कहता था लॉस पे बेचा है, तो उनतालीस हजार तीन सौ रुपए का सामान है और मैंने बोला इसको सात हजार के नुकसान पे बेच दिया, तो बीच का डिफरेंस क्या होगा हमारा, सेल आ जाएगा कि कितने का बेचा है। इस सेल को इधर दिखाया, इधर हमारा फाइनल आंसर निकल गया तेईस दो सौ अस्सी। टू बी कंटिन्यू, अगले साल जो हमारा डेप्रिसिएशन लगेगा, बल्कि पूछा नहीं गया, अगर लगाना हुआ तो कैसे लगाएंगे, हमारे पास एक ही मशीनरी है जिसका वैल्यू निकल के सीडी आ जाएगा और उसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ डेप्रिसिएशन कितना लगना चालू हो जाएगा, छत्तीस सौ साठ रुपए, क्योंकि एक ही मशीन बचा है और तो कुछ बचा नहीं, तो अगले साल से छत्तीस सौ लगना चालू हो जाएगा। डेप्रिसिएशन में क्या करना है, उसी मशीनरी अकाउंट से डेप्रिसिएशन को उठा उठा के हमने किया है, तो इधर लग गया हमारा मशीनरी इतने का और ये पी एंड एल से चला गया, और ये पी एंड एल कौन सा है जो कि हम नॉर्मली सीखते आए हैं, तो हर साल का डेप निकाला, लेकिन जिस साल रिवैल्यूएशन है तो डेप्रिसिएशन तो टोटल इतना लगा, लेकिन ये वाला हिस्सा पहुंच जाएगा पी एंड एल में और ये वाला हिस्सा पहुंच जाएगा कहां पे, रीवैल्यूएशन में। सेम अगले साल डेप्रिसिएशन तो हमारा ये ये लगा, लेकिन इसमें से पी एंड एल में सिर्फ इतना हिस्सा जाएगा, बाकी रिवैल्यूएशन में इतना जाएगा। रिवैल्यूएशन अकाउंट क्या करा हमने, पीछे मशीनरी अकाउंट में से कुछ एंट्री को एक्सट्रैक्ट किया जो कि रिवैल्यूएशन था, और डेप्रिसिएशन में से एक्सट्रैक्ट करा जो कि हमारा यहाँ आ गया। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर था। सर साठ वाला एक बार और बता दो, साठ वाले का मतलब क्या है कि चार सौ रुपए तो हमारा बढ़ गया था और तीन सौ चालीस हमारा घट गया डेप्रिसिएशन, तो अल्टीमेटली डेप्रिसिएशन रीवैल्यूएशन वाला पार्ट साठ ही बचा ना, चार सौ बढ़ गया तीन सौ साठ घट गया, तो हमारा चार सौ कह रहा हूं साठ ही तो बचेगा डिफरेंस हमारा, ठीक है, क्लियर है यहां तक। तो ये हमारा डेप्रिसिएशन अब पूरा जाके खत्म हो गया। जर्नल एंट्री पूछे तो अकाउंट अगर आपको याद हो तो जर्नल एंट्री आप करके आ सकते हो। एक सवाल और आपकी किताब में गिवन है जिसे मैं पढ़ देता हूं, एक सवाल और गिवन है, मैंने पहले ही इसको, और ये सारी किताब आपके बुक का ही है जे आर मोंगा का, मैंने कुछ इसके अंदर एडिशनल डाला नहीं है।
कहता है कि जेड लिमिटेड ने परचेज किया machinery rupees 5 lakh including the boiler rupees 1 lakh एक सात दो हजार सत्रह को। The company charge the depreciation 10% W D V. तो इस एसेट्स को आप क्या करोगे सर, इस एसेट्स को दो हिस्से में बांट देंगे। जो हमारा ये 5 लाख है, एक 4 लाख रुपए अलग कर देंगे, 1 लाख अलग कर देंगे, क्योंकि बॉयलर आगे बेच देता है ये। 1 अप्रैल 2019 को मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि मशीनरी रीवैल्यूएट बॉयलर पार्ट को असिस्ट करेंगे, 5000 लेस कर देंगे और net book value remaining the assets 20% higher कर देंगे। यानी इस वाले में तो 20% को ऐड कर देंगे और इसमें 5000 रुपए क्या करेंगे, लेस कर देंगे। तो अल्टीमेटली कहानी वही आ गई, एक बढ़ गया और एक घट गया। हालांकि एक मशीनरी आपको दो मशीनरी मान के चलो ना इसे, तो आंसर आपका बड़े आसानी से आ जाएगा। The machine was ultimately sold 1 अप्रैल 2020 को हमने बेच दिया 2,70,000। Any excess depreciation should be adjust against the revaluation account. एक मशीनरी बनाना है, एक डेप्रिसिएशन, एक रिवैल्यूएशन। तो हमारे पास बैलेंस सीडी वीडी कुछ भी नहीं बचेगा, क्योंकि सब कुछ हमने क्या करा है यहाँ पे बेच दिया है। एक ही मशीन था और एक को ही बेचा। तो ये आपके बुक का लास्ट क्वेश्चन है, आप देख लीजिए, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, दोनों में ही ये सवाल आपको देखने को मिल जाएगा। डेप्रिसिएशन चैप्टर के इलस्ट्रेशन आपके किताब में गिवन है, यहां पे क्वेश्चन नंबर पे मत जाइए, 31 आपको मिल जाएगा। प्रोग्राम में कौन सा है, 21, और इसमें आपका तो हो जाएगा ये क्लियर है।
सर।
यस बताइए,
सर इस क्वेश्चन में जो हमने अभी किया था सॉल्व, उसमें सोल्यूशन में मशीनरी अकाउंट में रिवैल्यूएशन रिजर्व भी गिवन है एंड में, बुक में।
बुक में मशीनरी अकाउंट में क्या गिवन है?
लास्ट में रिवैल्यूएशन रिजर्व गिवन है और 4080 अमाउंट है।
आ, मैंने देखना, एक बार दिखाना बुक, एक मिनट मैं देख लेता हूँ। लास्ट में कह रहे हो, अच्छा revaluation reserve maximum use for, ये मैंने क्या करा, ये मैंने यहां पे प्लस कर दिया एक अमाउंट और एक अमाउंट यहां कर दिया। तो यहां पे कितने प्लस है हमारे, इसको ना इन्होंने अलग से दिखा रखा है, कितने दिखा रखे हैं, 4080। और यही चीज मैंने क्या करा, इसी एसेट्स में प्लस करके ले लिया है। तो उसकी टेंशन मत लो, वो चीजें मैंने ना जो आप यहां पे रिवैल्यूएशन रिजर्व ले रखा है ना, मैंने वो पता है कहां पे ऐड कर दिया, इस मशीनरी में ऐड करके और प्रॉफिट एंड लॉस में एडजस्ट कर दिया। तो वो कैसे आया, एक तो इसका 400 रुपए ठीक है, और इसका माइनस कर देंगे जो भी माइनस बन रहा था। तो बुक वालों ने उसको अलग से सेपरेटली दिखा दिया। पहले आप ये देखिए, ये वाला पार्ट समझ में आ गया तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बुक वालों ने क्या करा, वहां पे अलग से दिखा दिया है। वहां पे आप देखेंगे तो अलग से क्यों दिखाया, क्यों दिखाया मैं ये भी बता दूं आपको। 69140 है, तो यहाँ पे बैंक से सेल भी ठीक है, 2900 ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस से अब देखो यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस से इसने 2920 रुपए दिखाया है, और मैंने प्रॉफिट एंड लॉस में कितना दिखाया है, प्रॉफिट एंड लॉस में मैंने दिखाया है 7000। तो बुक वालों ने बोला कि भैया 7000 का नुकसान तो हो गया, लेकिन पहले भी तो रिवैल्यूएशन की वजह से आपने कमाया था, तो उसको कंपनसेट करके अलग-अलग दिखा दिया, आप एक साथ लिख के चल सकते हो। ठीक है,
यस।
ठीक है। चलिए कल फिर से कंटिन्यू रेगुलर, एक दिन की छुट्टी हो गई थी, कल क्लास है, कल वाली क्लास में हम डिपार्टमेंटल को कर लेंगे, डिपार्टमेंटल या फिर लीज जो भी होगा वो देख लेंगे, हम कंप्लीट करेंगे। यस समीर बताइए।
हेलो।
हाँ जी समीर बताइए।
सर वो छत्तीस सौ साठ कैसे आया है?
3660 कौन से वाले की बात कर रहे हो, ये वाला
Yes sir. Yes sir.
3660 ये ऐसे आया क्योंकि आपका जो डेप्रीशिएशन था 4000 डेप्रीशिएशन जो था, रिवैल्यूएशन देखो ये 3660 बताते हैं, 3660 यहां पे हमारा वैल्यू कितना अप हुआ, अट्ठावन सौ, पांच हजार, चार हजार, और ये 3660। ठीक है, हम या फिर आप ऐसा कर सकते हो, नए पेज पे बताते हैं आपको, नए पेज पे बताते हैं, यहां बता देता हूं। देखो एक हमारा एसेट था 40 का, ठीक है, अब इसका रीवैल्यूएशन कर दिया लेस, यानी 4000 कम कर दिया, तो 4000 कम करने के बाद मेरा एसेट्स का वैल्यू कम हो गया। नॉर्मल हमारा डेप्रीशिएशन कितना होता इस 4000 पे 10% यानी सॉरी 40,000 पे 10% यानी 4000 रुपए, और क्योंकि रिवैल्यूएशन से 4000 हमारा नुकसान हो गया, तो अगर माइनस कर दूं मेरा लेस होगा डेप्रीशिएशन, क्योंकि एसेट्स का वैल्यू में कमी आ गई है, तो 10% का लेस होगा, दैट इज आपका कितना लेस होगा 400, दैट इज कितना लेस होगा, नहीं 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 ये वैल्यू 4000 नहीं था, ये वैल्यू था हमारा, एक मिनट रुकिए मैं वहीं से उठा लेते हैं, एक मिनट दीजिए।
मार्कर का है, इधर देखिए, यानी एक ओल्ड वाला डेप्रीसिएशन है हमारा चार हजार, करेक्ट। और अब न्यू वाला डेप्रीसिएशन क्या होगा? सबसे पहले हमारे एसेट्स में कितना इंक्रीमेंट हुआ है, इंक्रीमेंट तो हुआ नहीं, एसेट्स में नुकसान हुआ है। कितना नुकसान हुआ सर? नुकसान हो गया हमारा, नुकसान कितना हुआ एसेट्स में, ये देखिए एसेट्स हमारा चौंतीस हजार में से दस परसेंट का नुकसान हो गया। तो यानी एसेट्स था पहले हमारा माइनस करके चौंतीस हजार, मैनेजमेंट बोला दस परसेंट घटाओ, तो मतलब कितने का घटाओ, चौंतीस सौ घटा दो। तो एक तो ये हो गया नुकसान हमारा। तो अब हमारा डेप्रीसिएशन, हालाँकि हम चार हजार चार्ज करते हैं, लेकिन नुकसान होने की वजह से एसेट्स का वैल्यू हमारा डाउन हो गया, तो ये डेप्रीसिएशन तो माइनस ही नहीं कर पाएँगे। तो डेप्रीसिएशन जो नहीं लगा पाएँगे दैट इज आपका कितना है थ्री फोर्टी। तो अब जो नेट डेप्रीसिएशन लगाना है वो छत्तीस सौ साठ लगाना है, ठीक है।